दोस्तों आज मैं आपको फेसबुक मैसेंजर की 10 गुप्त सेटिंग के बारे में बताऊंगा जो फेसबुक मैसेंजर में होती है, लेकिन आप में से कई सारे लोग इन सेटिंग को यूज़ नहीं करते, कई सारे लोगों को इन सेटिंग के बारे में पता ही नहीं है। दोस्तों अगर आप एक फेसबुक मैसेंजर यूज़र है तो आप इस video को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए। इस video में आपको कुछ नई सेटिंग सीखने के लिए मिलेगी और ये सेटिंग सीखने के बाद आपको फेसबुक मैसेंजर चलाने में पहले से बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो आप video को एंड तक ज़रूर देखिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों video को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई नया video अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और यहां पर आपको एक कमेंट कर देना है, फेसबुक मैसेंजर, एक कमेंट ज़रूर कीजिए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों पहली सेटिंग की मदद से आप अपने किसी भी फ्रेंड को इग्नोर लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपका कोई फ्रेंड है जो आपको बार-बार मैसेंजर पर मैसेज करता है, फालतू के मैसेज कर करके परेशान कर देता है। अब ऐसे में आप उसे ब्लॉक भी नहीं करना चाहते तो आप उसे इग्नोर लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। इससे दोस्तों क्या होगा, जब भी वो आपको मैसेज करेगा तो उसके सारे मैसेज स्पैम मैसेज में चले जाएंगे, आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आपके फ्रेंड को पता भी नहीं चलेगा कि आपने उसे इग्नोर लिस्ट में ऐड कर रखा है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, अपने उस फ्रेंड की chat को ओपन कर लेना है। इसके बाद ऊपर आई बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी इग्नोर मैसेजेस, आपको इस पर क्लिक करके इग्नोर पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब मैंने इस बंदे को इग्नोर लिस्ट में ऐड कर दिया है। अब ये बंदा जब भी मुझे मैसेज करेगा तो कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा, उसके सारे मैसेज स्पैम मैसेज में चले जाएंगे। अब मान लीजिए आपको दोबारा से इसे अनइग्नोर करना है या फिर आपको देखना है कि आपने कितने लोगों को इग्नोर लिस्ट में ऐड कर रखा है, तो आपको क्या करना है, ऊपर अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद मैसेज रिक्वेस्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर स्पैम पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर वो सभी बंदे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे जिनको आपने इग्नोर लिस्ट में ऐड कर रखा है। अब आप चाहे तो यहाँ से इन्हें अनइग्नोर भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऊपर एडिट पर क्लिक करना है, इस तरह से सेलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देना है। तो ये फ्रेंड दोस्तों अनइग्नोर हो जाएगा। अब ये जब भी मुझे मैसेज करेगा तो इसके मैसेज के नोटिफिकेशन मुझे मिलते रहेंगे। दोस्तों दूसरी सेटिंग की मदद से आप पता कर सकते हैं कि आपने जो मैसेज अपने फ्रेंड को किया है उसने वो मैसेज पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, उससे वो मैसेज मिला है या नहीं मिला है, अगर उसने पढ़ा है तो कौन से टाइम पढ़ा है, ये सारी डिटेल्स आप देख सकते हैं।
इसके लिए आपको क्या करना है, अपने उस फ्रेंड की chat को ओपन कर लेना है और जो भी मैसेज आपने सेंड किया है उस मैसेज पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर नीचे आपको सेंड लिखा हुआ मिलता है, इसका मतलब ये है कि मैसेज तो सेंड हो गया है लेकिन आपके फ्रेंड को मैसेज मिला नहीं है। ठीक है, अगर आप मैसेज के ऊपर क्लिक करेंगे और नीचे आपको डिलीवर लिखा हुआ मिलेगा, इसका मतलब ये है कि मैसेज आपके फ्रेंड को मिल चुका है लेकिन उसने अभी पढ़ा नहीं है। अगर आप मैसेज के ऊपर क्लिक करेंगे और नीचे आपको सीन लिखा हुआ मिलेगा, इसका मतलब यह है कि आपके फ्रेंड ने आपके मैसेज को पढ़ लिया है और आपको यहाँ पर टाइम भी दिखाई देगा कि कौन से टाइम में आपका मैसेज आपके फ्रेंड ने पढ़ लिया है। दोस्तों तीसरी सेटिंग की मदद से आप फेसबुक मैसेंजर से लॉगआउट कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा मैसेंजर में लॉगआउट की कोई भी सेटिंग नहीं होती है, लेकिन अगर मान लीजिए आपको मैसेंजर से लॉगआउट होना है तो इसके लिए आपको अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करना होगा। आप चाहे क्रोम ब्राउज़र में कीजिए चाहे फेसबुक एप्लीकेशन में। इसके बाद आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, नीचे आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी सिक्योरिटी एंड लॉगिन, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी लॉगिन डिटेल्स आपको यहाँ पर पता चल जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है मैसेंजर, यहाँ पर दोस्तों आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको लॉगआउट कर लेना है। जैसे ही आप लॉगआउट पर क्लिक करेंगे आप फेसबुक मैसेंजर से लॉगआउट हो जाएंगे। दोस्तों तीसरी सेटिंग की मदद से आप मैसेंजर पर सीक्रेट चैटिंग कर सकते हैं अपने किसी भी फ्रेंड के साथ। आप जो भी मैसेज सेंड करेंगे उस पर आप टाइमर सेट कर सकते हैं। जो भी टाइम आप सेट करेंगे उस टाइम के बाद मैसेज ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा आपके पास से, और आपकी chat कोई भी बंदा अगर ओपन करेगा तो उसे कुछ भी दिखाई नहीं देगा। तो ये सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ्रेंड की chat को ओपन करना है, आई बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी गो सीक्रेट कन्वर्सेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक घड़ी का आइकॉन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप अपनी पसंद के मुताबिक टाइम सेट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं पाँच सेकंड सेट कर देता हूँ और यहाँ पर दोस्तों मैं मैसेज टाइप करके सेंड कर देता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर टाइमर शुरू हो चुका है, पाँच सेकंड के बाद ऑटोमेटिक ये मैसेज डिलीट हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। दोस्तों पांचवी सेटिंग की मदद से आप अपने ऑनलाइन स्टेटस को हाइड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैसेंजर पर आप ऑनलाइन रहे लेकिन किसी को दिखाई ना दे, किसी को पता ना चले कि आप ऑनलाइन हैं, तो ऐसी सेटिंग आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऊपर अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी एक्टिव स्टेटस, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। इसके बाद दोस्तों अगर आप मैसेंजर पर ऑनलाइन रहेंगे, इसके बाद भी आप किसी को दिखाई नहीं देंगे कि आप ऑनलाइन हैं।
दोस्तों छठी सेटिंग की मदद से आप मैसेंजर पर अपने मोबाइल डेटा को ज़्यादा खर्च होने से बचा सकते हैं। अगर आपका कोई भी दोस्त आपको मैसेंजर पर फ़ोटो video सेंड करता है तो वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाते हैं, जिस वजह से आपके मोबाइल की बैटरी भी जल्दी ख़त्म होती है, मोबाइल का स्टोरेज भी फुल होता है और आपके मोबाइल का डेटा भी जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो अगर आप मैसेंजर में एक सेटिंग कर लेंगे तो आपका मोबाइल में ऑटोमेटिक कोई भी फ़ोटो और video डाउनलोड नहीं होगी और आपका मोबाइल का डेटा जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो ये सेटिंग करने के लिए आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है और नीचे आना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी डेटा सेवर, आपको इस पर क्लिक करना है और इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, मैसेंजर पर कोई भी फ़ोटो और video ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगी। अब आप जब क्लिक करेंगे तभी डाउनलोड होगी और आपके मोबाइल का डेटा मैसेंजर पर ज़्यादा जल्दी खर्च नहीं होगा। दोस्तों सातवीं सेटिंग की मदद से आप अलग-अलग chat के लिए अलग-अलग थीम सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने फ्रेंड की chat को ओपन करना है, आई बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी थीम, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारी थीम देखने के लिए मिल जाएगी, जो भी थीम आपको पसंद है वो आपको सेट कर देना है। इस तरह से दोस्तों आप अलग-अलग chat के लिए अलग-अलग थीम सेट कर सकते हैं। अगर आपको दोबारा इसे पहले की तरह करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। आपको ये वाली थीम सेट कर देना है तो आपकी chat पहले की तरह हो जाएगी। दोस्तों आठवीं सेटिंग की मदद से आप किसी भी मैसेज को आसानी से सर्च कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपका कोई खास फ्रेंड है और आपने उसके साथ काफ़ी लंबी चौड़ी चैटिंग कर रखी है और उसमें से आपको कोई मैसेज ढूंढना है, तो अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपका काफ़ी समय बर्बाद हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप किसी ग्रुप में ज्वाइंट है, वहाँ पर कई सारी चैटिंग होती है, कई सारे मैसेज आते हैं, अब उनमें से आपको कोई मैसेज सर्च करना है तो आप एक क्लिक में सर्च करके उसे ओपन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये करने के लिए आपको पहले chat को ओपन करना है, आई बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी सर्च इन कन्वर्सेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मैसेज टाइप कर लेना है, जो भी वर्ड है वो आपको टाइप करके सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वो मैसेज आपके सामने आ जाएगा, जिसे आप ओपन करके आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों नौवीं सेटिंग की मदद से आप मैसेंजर पर डार्क थीम को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप रात के समय बहुत ही ज़्यादा मैसेंजर यूज़ करते हैं तो मोबाइल से निकलने वाली ये ब्लू लाइट आंखों पर काफ़ी ज़्यादा असर करती है, इससे आंखें ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप जब भी रात के समय मैसेंजर को यूज़ करते हैं तो आपको डार्क थीम को ऑन कर लेना चाहिए। इसके लिए आपको ऊपर अपनी chat के आइकॉन पर क्लिक करना है, सॉरी प्रोफाइल के आइकॉन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर ऊपर ही डार्क मोड का ऑप्शन मिल जाएगा। इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर दोस्तों मैसेंजर पर डार्क थीम अप्लाई हो चुकी है। रात के समय जब भी आपको chat करना है तो डार्क थीम को ऑन कीजिए, अगर आपको इसे ऑफ करना है तो आप आसानी से ऑफ भी कर सकते हैं।
दोस्तों आखिरी सेटिंग भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल सेटिंग है। जैसे कि आपको पता ही होगा कि मैसेंजर के अंदर से हम कोई भी फ़ोटो और video को क्लिक कर सकते हैं। इसके लिए कैमरे के आइकॉन पर क्लिक करना है, कैमरा ओपन हो जाता है, video और फोटो हम यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं और अपने किसी भी फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। लेकिन मैसेंजर से क्लिक की गई फ़ोटो और video वो गैलरी में सेव नहीं होती है, सिर्फ मैसेंजर के अंदर ही होती है। तो अगर आप चाहते हैं जब भी आप मैसेंजर से कोई भी फ़ोटो और video रिकॉर्ड करें तो वो आपके मोबाइल की गैलरी में भी सेव हो जाए, तो इसके लिए आपको एक सेटिंग करना होगी। आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है, इसके बाद आपको नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी फोटोज़ एंड मीडिया, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेव ऑन कैप्चर पर यहाँ पर इन सेटिंग को ऑन कर लेना है। इसके बाद आप जब भी मैसेंजर से कोई भी फोटो और video क्लिक करेंगे वो आपके मोबाइल की गैलरी में भी सेव हो जाएगी। अगर आपको मेरे ये वॉलपेपर पसंद है तो इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक ज़रूर कीजिए, व्हाट्सएप फेसबुक पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए, और एक कमेंट करके बताना ये video आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली video में, thank you.